हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम देखेंगे एग्जांपल नंबर 9 क्या कह रहा है, y equals to condition given है, प्रूव करना ही। अब देखो इस बार जो फर्स्ट डेरिवेटिव है उसको y1 से डिनोट कर रहा है ये, है ना, हम भी वही करेंगे। ये सबसे पहले हम ये लिखेंगे differentiate with respect to x, तो y के लिए हम यूज करेंगे y1। कैसे करेंगे सॉल्व, वही u into we. तो एक बार u को एज इट इज रखा, केवल v का करते हैं। कैसे करेंगे, e की पावर cx का डिफरेंशिएट यही होता है, और ऊपर जो पावर cx है उसका ओनली c हो जाएगा क्योंकि x का 1 हो जाएगा, c कांस्टेंट है, प्लस e की power cx as it is. अब इस वैल्यू का करो, a का हो जाएगा इसके अंदर 0 plus b as it is, x का हो जाएगा 1, है ना। तो y1 का वैल्यू क्या आया है, c dot e c x a plus b x plus b e c x. चाहे तो ये दोनों कॉमन ले सकते हैं अपन, बाकी कोई नीड नहीं है कॉमन की। वाई वन निकल के आ गया, ठीक है, इसमें वाई वन ही चाहिए ना। इधर देखो ये पूरी वैल्यू देखो, e की power c x a plus b x, ये पूरी y से मिल रही है ना, तो मैं लिख रहा हूं फ्रॉम गिवन इक्वेशन अगर हम यूज करें तो c एज इट इज और इस वैल्यू की जगह हम y पुट कर सकते हैं, ना, ठीक है। अब वापस से again differentiate with respect to x। अब y2 कैसे करेंगे, c as it is constant है, y का क्या हो जाएगा y1, यानी single derivative, first order derivative, plus b constant है एज इट इज, e की पावर cx का करो तो e की पावर cx का ये ex, और फिर cx का करा तो ओनली c। क्या आया y2 का value, c y1 plus b c e की पावर cx। ठीक है, अब आप ये वैल्यू देखो कैसे मैच खा रही है क्या नहीं खा रही, क्या चक्कर है यार ये, एक सेकंड रुकना यार, कहीं तो गड़बड़ कर दी अपन ने, या तो अपन ने इसको गलत डिफरेंशिएट कर दिया आई थिंक, इसको नहीं करते तो शायद आंसर सही बैठ जाता। Y का करा तो y1 आया, c स्क्वायर y कैसे बन रहा है ये वैल्यू, एक सेकंड रुको, ये वैल्यू y बन रहा है c स्क्वायर, तो ये e की पावर सी एक्स और ये यू, ठीक है। एक मिनट अपन इसको ये वैल्यू पुट ना करके अपन करके देखते हैं ना, आंसर क्यों नहीं बन रहा भाई। चलो फिर से करो इसको ना, ऐसे ही करो इसको, again differentiate with respect to x, y two क्या हो जाएगा, c तो कांस्टेंट है छोड़ो उसको, यहाँ u इंटू we लगाओ वापस से, e की पावर सी एक्स का e x, a plus b x का क्या हो जाएगा, a तो कांस्टेंट है तो जीरो, बी एक्स का हो जाएगा ओनली b।
Plus a plus b x as it is, और e की पावर सी एक्स का करके देखो, c constant है, बाहर लगा रहा हूँ ब्रैकेट ऐसे है ना, तो e की पावर सी एक्स का सी एक्स और c का करा तो सी एक्स का किया तो c, ठीक है, plus b as it is, e की पावर सी एक्स का ये और सी एक्स का किया तो c, ठीक है। अब c से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा बी सी ई की पावर सी एक्स प्लस ये c इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये सी स्क्वायर ई की पावर सी एक्स। देखो जब भी प्रूफ वाली कंडीशन होती है ना तो जो गिवन है वही लाना पड़ेगा, अपन जो पहले कंडीशन है वो भी आंसर सही है, कोई दिक्कत नहीं, बट जब आंसर दे रखा है कि यही प्रूफ करो तो फिर आपको कुछ ना कुछ तोड़ मरोड़ के आंसर प्रूफ करना पड़ेगा, ये कंसेप्ट रहता है ना। ओके, अब देखो बी सी की power c x b c कितना हो गया, टू बी सी ई की पावर सी एक्स। अब यहाँ देखो सी स्क्वायर, अब इस वैल्यू को देखो ई की पावर सी एक्स, ये वैल्यू अभी भी इससे मैच खा रही है, तो अब मैं इसकी जगह वाई पुट कर दूं, अब उससे क्या फायदा होगा देखना आप यहाँ पर, आ, ये वाई टू है, ठीक है, ये टू है, ठीक है, सी है, ठीक है, ये जो वैल्यू दिख रही है आपको बी वाली वैल्यू आपकी है ना, ये वाली वैल्यू जो दिख रही है, इस वैल्यू को मैं रिप्लेस कर सकता हूँ। कैसे, इधर देखो, इस वैल्यू पे थोड़ा सा ध्यान देना है ना, कलर चेंज कर लिया। इस वैल्यू को मैं कैसे लिख सकता हूँ, फर्स्ट ऑर्डर वाली value y one equals to c y, क्या लिखा मैंने, इस वैल्यू की जगह अभी भी मैं y लिख सकता हूँ, है ना, और प्लस बी ई की पावर सी एक्स लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ आप देखो थोड़ा सा चेंज, टू है बिल्कुल है, बी और ई की पावर सी एक्स, यहाँ पे वैल्यू दे रखी है, बिल्कुल दे रखी है। क्या इस वैल्यू की जगह मैं चेंज कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे जो प्रूफ की कंडीशन चाहिए उसमें देखो सी स्क्वायर वाई आ गया है मेरे पास, केवल ये बीच वाली कंडीशन अटक रही है, minus two c y one आना चाहिए इस वैल्यू की जगह, है ना, वाई वन। अब वाई वन लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, y one minus c y, y one minus c y equals to b e c x. तो बी ई सी एक्स जो वैल्यू दे रखी है उसकी जगह वैल्यू पुट कर दो, तो टू सी तो ठीक है अपनी जगह, केवल ये ऐड कर दो इसमें अब y one minus c y, ठीक है, प्लस सी स्क्वायर वाई। अब देखो क्या वैल्यू हो गई है, टू सी वाई वन हो गई और ये minus two c y square. Next slide पर लेता हूँ इस कंडीशन को मैं, देखो क्या बना मेरे पास, y square equals to two c. समझ तो गए ना आप क्या कह रहा हूँ, देखो इधर से ये टू और ये सी, ये दोनों ये छोड़ दिए, और b और e की पावर सी एक्स जो था ना, इस पूरे की जगह मैंने ये यूज कर लिया y one minus c y, है ना, y one minus c y plus में क्या है मेरे पास सी स्क्वायर वाई, ठीक है, ये वाई टू नहीं है भाई, ये नीचे आएगा टू, है ना। अब मल्टीप्लाई करो टू सी वाई वन और इसको मल्टीप्लाई करो minus two c square y plus c square y. ये सब इक्वल में चल रहा है क्या? हाँ इक्वल में चल रहा है भाई। टू सी स्क्वायर वाई और प्लस तो माइनस का सी स्क्वायर वाई हो गया, सबको उठा के इधर ले आओ, y two minus two c y one plus c square y equals to zero. अब बताओ प्रूफ बना नहीं बना है कि नहीं? पहले लग रहा होगा कहाँ फंस गए, है ना, बट देखो आप थोड़ा सा आपको क्या है दिमाग लगाना पड़ेगा कि यार कंडीशन बन कैसे रही है। अपन ने जो पहले डायरेक्टली चेंज कर दिया था ना उससे अपना आंसर नहीं बैठ रहा था, तो इसीलिए आपको देखना पड़ेगा प्रूफ की कंडीशन जो है वही लेके आनी होगी आपको। वैसे अपन उससे भी बना सकते थे, कैसे, जब अपने वापस से इसको खोला ना, मतलब वाई वाली कंडीशन, वाई वाली कंडीशन की जगह फिर से आप वो वाली कंडीशन पुट कर देते तो बन जाता वहां से भी, ठीक है। So this is complete example number 9।